यी महा यज्य में आज हम भुगुबाबा अर्वन देवी के प्रणाम करे आईनिहाँ गोशी, मव, सलेमपूर, बलिया यी पूरा इलाका हमरे पडोस का इलाका है बनारज वालन के लिए इप पडोस ही होना भाईयो और बहनो, चोबिस के इस चुनाव पर पूरी दुनिया की नजर है भारत जितनी दमदार सरकार बनाएगा जितना दमदार प्रणान मंत्री बनाएगा उसकी गुंज दुनिया के हर देश में सुनाई देगी साथियों पुर्वान चल की ये धर्ती तो पराक्राम और क्रांती की धर्ती है ये वो इलाका है जहां मंगल पंडे का साहस है यहां महराजा सुहेल देव का पराक्रम है और स्वर्गियत चंद्र सेखर जी की मुखर आवाज है ऐसे मैं पुर्वान चल के लिए तो इस चुनाव का महत्व डबल है सपा कॉंग्रेस के परिवाद ने उनके परिवारबाद ने पुर्वान चल को माफिया का ख्षेत्र बना दिया था अभाव गरीबी लाचारी का ख्षेत्र बना दिया था लेकिन दस साल से पुर्वान चल देश का प्रधान मंत्री चुन रहा है साथ साल से पुर्वान चल उत्तर प्रदेश का मुख्य मंत्री चुन रहा है और इसलिए पुर्वान्चल सबसे खास है गोसी, बलिया और सलेमपूर सिर्फ एमपी नहीं बल्कि देश का पी-एम चुन रहे हैं गोसी से सुभाज सपा के बाई अर्विन राजबर जी को मिला हर वोट मोदी को मिलेगा बलिया से निरत सेखर जी को मिला वोट मोदी को मिलेगा सलेमपूर से रविन रकुसवाजी को मिला हर वोट मोदी को मिलेगा और इसलिए एक साथ बोलिए फिर एक बार फिर एक बार बाई और बेनो एक जून को मतदान से पहले हमारा पुरवांचल मन बना चुका है बीजेपी को जिताना है एंडिये को जिताना है पुरवांचल के गरीब बेटे को ताकत देगा जो आपकी सेवा में दिन रात एक कर रहा है पुरवांचल उसे ताकत नहीं देगा जो आपको गरीब बनाए रखना चाहते हैं आज मोदी आपका पक्का घर बना रहा है आज मोदी आपकी प्रॉपर्टी के पक्के कागड यानि घरोनी बना कर दे रहा है इसलिए हमारे सभी देशवास्यों ने ठान लिया है आप सबका मक्कम निर्धार है आपका आशिरवाद मोदी के साथ है साथियों समाजवादी पार्टी ने हमेशा साजिस के तहट पुरवाणचल को पिछड़ा बनाए रखा ऐसे लोगों को पुरवाणचल बार बार सजा देगा जिनों ने इस खेत्र के साथ विश्वादगात किया इंडी गडबंदन के वो लोग जिनों ने आपके घरों में आग लगाई जिनों ने आपकी जमीनों पर कबजे किये जिनों ने यहाँ दंगाईयों को ताकत दी जो माफिया के लिए आंसु बहाते हैं ऐसे लोगों को अब पुरवाणचल में पैर नहीं रखने देना है साथियों आज मैं पुरवाणचल को गोसी के लोगों को इंडी गडबंदन की बहुत बड़ी साजित से सतरक करने आया है सपा कॉंग्रेस का हिंडी गडबंदन सभी जातियों को आपस में लड़ा रहा है ये लोग चाहते हैं दलीट, ब्रामन, राजपूत, भुमिहार, चवहान, बनिया, यादव, मला, कुर्मी, कुश्वा, राजबर, कुंगार, गौंड, कायस, सिंधी, ऐसे सब वो आपस में जगड़ा करके कमजोर हो जाए आप सोच रहे होंगे कि इससे इंडी गडबंदन का का फ्यादा होगा जब समाज के लोग एक जुट नहीं रहेंगे आपस में एक दूसरे के बाल नौचेंगे तो आपका असली मुद्धो से ध्यान बटक जाएगा तब ये इंडी वाले अपनी असली साजिस को अमल में लाएंगे ये तीन बड़ी साजिसों को पूरा करने का लक्ष लेकर चल रहे हैं एक तो ये इंडी वाले संबीधान बदल कर उसमें नए सिरे से लिख देंगे कि भारत में धर्म के आधार पर आरक्षन दिया जाए दूसरा ये इंडी वाले SC, ST, OBC अती पिछडे को मिलने वाला आरक्षन खत्ब कर देंगे और फिर तीसरा काम होगा पूरा का पूरा आरक्षन धर्म के आधार पर मुसल्मानों को देने का आज सपा कॉंग्रेस, इंडी वालों की वोट बैंक और ये वोट बैंक पॉलिटिक्स इस तर पर निचे गिर गई है ये इंडी गर्भंदन वाले भारत में बहु संक्यक समाज को दोयम दर्जे का नागरिक बनाना चाहते साथियों, यहाँ जो फर्स ताइम बोटर है, उनको दो हजार बारा का आज से ग्यारा साल पहले सपा का जो गोश्रा पत्र है, वो शायद आपको याद नहीं होगा दो हजार बारा में सपा ने अपने गोश्रा पत्र में साप साप लिखा है कि जैसा आरख्षन बाबा साब आमबेड कर ने दलीतों को दिया, वैसा ही आरख्षन मुसल्मानों को दिया जाएगा ये संबिदान की भावना के खिलाफ है, ये बाबा साब आमबेड कर की भावना के खिलाफ है लेकिन इंडी वालों को इसकी कोई परवा नहीं साथियों एक और तरीका कॉंग्रेस ने 2014 से पहले खोजा ये तरीका स्कूल, कॉलेग, यूनिवर्सिटी को अलप संक्याग संस्तान गोशिप करने का है इसके लिए कॉंग्रेस ने रातों रात कानून बदल दिया एक जटके में ही हजारों सैक्चनिक संस्तानों को अलप संक्याग संस्तान गोशिप कर दिया और पहले इन में SC, ST, OBC को आरक्षन मिलता था वो पूरा खत्ब हो गया और मुसल्मानों को आरक्षन मिल गया दलीतों, पिछणों, आदिवासी बेटे बेटियों के साथ इससे बड़ा दोखा क्या हो सकता है साथियों, इनका तीसरा तरीका इनोंने OBC के आरक्षन में डाका डालने का अपनाया है रातों रात ये मुसलिम जातियों को OBC गोशिप कर रहे हैं अभी कलकत्ता है कोट ने सततर मुसलिम जातियों का OBC आरक्षन खारिच किया है मुसलिम आरक्षन का ये पूरा मामला सुप्रीम कोट में अठका हुआ है बार बार कोट में ये मामला इसलिए अठका हुआ है क्योंकि बाबा साब आम बेड़कर लिख करके गए थे कि धर्म के आधार पर आरक्षन नहीं दिया जा सकता क्योंकि वो तब बटवारे के रुप में इसका परणाम देख चुके थे लेकिन वोट बेंक के भूखे ये सपा वाले एक कॉंगरेस वाले बाबा साब आम बेड़ करके संबिधान को बदलना चाहते हैं ताकि मुसल्मानों को आरक्षन देने का उनका जो सडियंत्र है S.C.S.T.O.B.C. का आरक्षन चिन लेने का उनका जो सडियंत्र है उसको कोई अदालत में जा करके चुनोती न दे सके साथ्वियों आज आयोध्या में बग्यराम मंदिर बना पूरी दुनिया से लोग वहाँ राम लला के दर्सन करने जा रहे हैं लेकिन सपा कॉंग्रेस के साही परिवार के लोग क्यों नहीं गए इन्होंने राम लला प्राण प्रतिष्टा के निमंत्रन तक को ठोक कर क्यों मार दी आप याद कीजिए चुनाओ के समय इन मंदिरों में जाने का दिखावा करते हैं लेकिन पान सो साल बार हमारी सब्यता हमारी आस्ता का इतना बड़ा पल आया तो ये राम मंदिर को गालियां देने लगे खोट ढूंडने लगे ये लोग राम मंदिर बनने से बहुत नाराज हुए ये लोग लगातार जबाव बना रहे हैं कि जैसे साबानो का पैसला पल्टा वैसे ही राम मंदिर पर सरवोच्चा अजारत का पैसला भी पल्टा जाए भाई यो और बेहनो मोदि जब खुलकर इनकी पोल खुलता है तो ये मोदि की कब्र खोदने के नारे लगाते हैं ये लोग मोदि के खिराब बोट जिहाद करने के फत्वे निकालते हैं लेकिन जब तक मोदि के पास माताओं बेहनों का सुरक्षा कवच है आप सबका आसिरवाद है नव जवानों का उत्सा है मोदि का कोई कुछ नहीं बिगाड सकता ये बलिया है जहां से हमने घर घर सस्ती उजवला गैस पहुंचाने की क्रांती शुरू ही थी आज पूरे देश में गरीप दलीप पिछडे परिवार की माताओं बेहने मुझे हर दिन खाना पकाते समय आशिरवाद देती है मोदि ने चुलाई नहीं दिया मुप्त अनाज भी दिया ताकि किसी मा को भूखा रहना न पड़े अपनी संतानों को भूखा देखना न पड़े गरीप का चुला बुझ न जाए आज यहां गरीबों को पड़ेगी यह खर्चा अमारी माताओं बेहनों का बिजली बील बिजली का बील जीरो कर देगा जीरो इतना ही नहीं हर गर में बिजली बनेगी और जादा बिजली बेच करके हर परिवार कमाई भी करेगा और इसके लिए मोदी ने पी एम सुर्यगर मुप्त बिजली योजना शुरू की है योजना चालू है आप ओनलाइन रजिस्ट्री करवा सकते हैं और इसमें आपके घर की छत पर सोलर पैनल लगेगा उससे बिजली बनेगी वो बिजली आपको मुफत में काम आएगी और जादा बिजली सरकार खरीदेगी आपको कमाई होगी और इसके लिए सरकार आपके घर की छत पर सोलर लगाने के लिए सरकार आपको हर घर को 75,000 रुपिय तक की मदद करेगी साथियों चार जुन को तो साथियों चार जुन को तो बड़ा मंगल है मंगल होना है और इसलिए आपको याद रखना है गोसी में एंडिये को जिताना है और हम गलती न करे यहाँ पर चुनाव चिनल छड़ी है एसा नवग लोग जाकर के कमल जुन्डे और कमल न दिखाई दे तो जगड़ा कर दे यहाँ पर मोबी के हाथ में छड़ी है बलिया में और सलेमपूर में वहाँ कमल है तो आपको जहाँ छड़ी है वहाँ छड़ी याद रहेगी जहाँ कमल है वहाँ कमल याद रहेगा लेकिन इसके लिए गर-गर जाएंगे जर दोनों हाथ अपर करकर बताईए गर-गर जाएंगे जादा से जादा मद्दान कराएंगे मद्दान के सारे रेकॉर्ड तोड़ेंगे हर पोलिंग बुथ को जितेंगे पका अज़ा मेरा एक काम करेंगे आप लोग ऐसे नहीं हाँ चोड़के पूरी ताकत से बताओ तो बोलू मेरा एक काम करेंगे यह चुनावाला काम नहीं मेरा परसनल काम है करेंगे ज़र आप पूरी ताकत से बताओ यह करेंगे एक काम करना आने वाले दिनों में जब भी किसी गाउं में जाते हैं या अपने गाउं वालों को ले करके आपके गाउं में जो दिवस्तान हो आपके गाउं में जो तिर्थ खेतर हो वहाँ जाना मोधी की तरफ से वहाँ मत्था टेखना परमात्मा के सामने और कहना के प्रमात्मा हमें आशिरवाद दे, करेंगे, करेंगे, और ये आशिरवाद मोधी के लिए नहीं चाहिए, ये आशिरवाद मोधी के परिवार के लिए नहीं चाहिए, ये आशिरवाद विख्षिद भारत बनाने के लिए चाहिए, तो गाव गाव हर मंदिर जाएंगे, हर तिल्सक खेत्र में जाएंगे, आशिरवाध मांगेंगे, बोले भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद दोहजार उन्नीस के फर्वरी में मैंने रिपब्लिक भारत शुरू कि इतनी सपोर्ट मिली हमारे राष्टवादी चैनल को कि एक साल के अंदर भारत का नंबर वन चैनल हो गया उसके बाद कई लोगों ने मेरे खिलाफ और रिपब्लिक मीडिया नेट्वर्क के खिलाफ साजिश कि वो तो सब आप जानते हैं दोस्तों दोहराने की ज़रूरत में आज ने उन सब लोगों को कहना चाहता हूँ कि रिपब्लिक भारत एशिया के सबसे बड़े न्यूज रूम से ऑपरेट करेगा और एशिया के सबसे बड़े स्टूडियो कंप्लिक्स है जिसको हमने संघर्ष और तपस्या से बनाई है और आज मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि जितने मेरे शुपचिन तक हैं जिनोंने सोचा था कि अर्नब गोश्वामी को रिपब्लिक भारत से दूर कर देंगे उन्हें फिर से सोचना पड़ेगा क्यूकि मैं अर्नब गोश्वामी कभी रिपब्लिक भारत नहीं छोड़ सकता और रिपब्लिक भारत पे ही मैं वापस आ रहा हूँ झाल झाल